फ्रेंड्स नमस्कार, मैं हूं आपका फ्रेंड Kamal Nandlal और मैं आप सभी दर्शकों का वेलकम करता हूं आप ही के अपने चैनल Kamal Nandlal पर, यूट्यूब, फेसबुक और आईजीटीवी नेटवर्क पर। फ्रेंड्स, हम आपके लिए लेकर आए हैं Kamal Nandlal का राशिफल। इस राशिफल में बात करेंगे मेष से लेकर मीन राशि के राशिफल की, साथ ही साथ आपको बताएंगे राशि अनुसार कुछ सिंपल से उपाय, राशि अनुसार ही आपका लकी नंबर और लकी कलर भी पंचांग बताएंगे, दिशा शूल की जानकारी देंगे, साथ साथ आपको ये भी बताएंगे सभी राशि वाले क्या करें और क्या ना करें, और प्रोग्राम के आखिर में आपको बताएंगे एक ऐसा स्पेशल उपाय जो आपके जीवन की किसी खास समस्या को चुटकियों में दूर कर देगा। तो चलिए शुरुआत करते हैं राशिफल की पंचांग के साथ में। तो दिन है मंगलवार का, तारीख है 9 जनवरी 2024, पौष कृष्ण त्रयोदशी पर चंद्रमा वृश्चिक राशि और ज्येष्ठा नक्षत्र में रहेंगे। दिन का शुभ अंक रहेगा 9, यानी कि, अ, लकी नंबर रहेगा 9, लकी कलर रहेगा ऑरेंज, लकी डायरेक्शन रहेगी साउथ। राहु काल रहेगा शाम को 3 बजे से 4:30 बजे तक। दिन का सबसे शुभ मुहूर्त रहेगा शाम को चार बजकर तैंतीस मिनट से लेकर के शाम में सात बजकर दो मिनट तक। विशेष क्या है, पौष भौम प्रदोष है, बड़ा विशेष दिन है। और हमारा जो विशेष उपाय है वो भी देवाधिदेव महादेव और भौम प्रदोष से जुड़ा हुआ है। बताएंगे आपको विशेष उपाय में, स्पेशल उपाय में कैसे देवाधिदेव महादेव की कृपा से कर्जों से छुटकारा मिलेगा भौम प्रदोष पर। उसके लिए राशिफल को आखिर तक देखिएगा। साथ साथ आपको ये भी बता दूं कि दिशाशूल जो है वो उत्तर दिशा में रहेगा, इसलिए उत्तर दिशा की यात्रा करने से बचें। अगर यात्रा करना जरूरी हो तो थोड़ा सा गुड़ खाकर यात्रा करें। तो चलिए अब शुरुआत करते हैं राशिफल की। पहली राशि मेष यानी एरीज के साथ में। मेष राशि वालों, व्यापार में विस्तार की योजना बनाएंगे, रुका हुआ धन प्राप्त होगा, सामाजिक मान सम्मान में वृद्धि होगी, नए लोगों से दोस्ती होगी, अजनबियों पर भरोसा करने से बचें। उपाय यह करें कि सिंदूर से मस्तक पर तिलक करें, शुभ अंक 9 रहेगा, शुभ रंग रहेगा नारंगी। दूसरी राशि वृष यानी कि टॉरस की बात करेंगे। खास व्यक्ति की राय से लाभ होगा, आर्थिक स्थिति मजबूत होगी, कारोबार में शत्रुओं से सतर्क रहें, आय के स्रोत बढ़ेंगे, मांगलिक कार्यक्रम में भाग लेंगे। उपाय ये करें कि पक्षियों के लिए मसूर रखें, शुभ अंक 6 रहेगा, शुभ रंग रहेगा गुलाबी। तीसरी राशि मिथुन यानी जेमिनी की बात करेंगे। अचानक धन लाभ के योग हैं, जोखिम भरे कार्यों से बचें, सामाजिक प्रतिष्ठा बढ़ेगी, दफ्तर में प्रभाव बढ़ेगा, पारिवारिक समस्या को सूझबूझ से सुलझाएंगे। उपाय ये करें कि सिक्के पर सिंदूर लगाकर पर्स में रखें, शुभ अंक 5 रहेगा, शुभ रंग रहेगा हरा। चौथी राशि कर्क यानी कि कैंसर की बात करेंगे। संतान के करियर में उतार चढ़ाव से तनाव रहेगा, धन लाभ के अवसर मिलेंगे, कारोबार में उन्नति की संभावना है, नई योजनाओं पर काम करेंगे, निवेश में वृद्धि होगी। उपाय ये करेंगे कलाई पर लाल धागा बांधें, शुभ अंक 2 रहेगा, शुभ रंग रहेगा सफेद। पांचवी राशि सिंह यानी कि लियो की बात करेंगे। खान पान पर ध्यान दें, संपत्ति के काम में अड़चने आएंगी, सोचे हुए काम पूरे होंगे, रिश्तेदारों से मिलना होगा, व्यापार ठीक चलेगा, सामाजिक काम में रुचि लेंगे। उपाय ये करेंगे धर्मस्थल में गुड़ चढ़ाएं, शुभ अंक 1 रहेगा, शुभ रंग रहेगा लाल। छठी राशि कन्या यानी कि वर्गो की बात करेंगे।
आदतों में सुधार लेकर आएंगे, भौतिक सुख साधन साधनों में वृद्धि होगी, कड़ी मेहनत से करियर में उन्नति होगी, खर्चों में वृद्धि की संभावना है। दूसरों से बिना कारण उलझने से बचें। उपाय यह करें कि थोड़ा सा सिंदूर पानी में बहा दें। शुभ अंक पाँच रहेगा, शुभ रंग रहेगा हरा। सातवीं राशि तुला यानी कि लिब्रा की बात करेंगे। कार्यक्षेत्र में सफल रहेंगे, लोग कामकाज में तारीफ करेंगे, व्यापारिक साझेदारी से लाभ होगा, पारिवारिक परेशानी से दुख होगा, बुजुर्गों की सेहत चिंता का विषय बनेगी। उपाय यह करें कि किसी गरीब महिला को रेवड़ियां दान करें। शुभ अंक छह रहेगा, शुभ रंग रहेगा गुलाबी। आठवीं राशि वृश्चिक यानी कि स्कॉर्पियो की बात करेंगे। बेकार के विवादों से बचें, आर्थिक मामले सुलझाने में लगे रहेंगे, वाहन सुख के योग हैं, सतर्क रहें, कार्यक्षेत्र में बाधा आएंगी, कारोबारी यात्रा के योग हैं। उपाय ये करें कि मसूर के दाने जल प्रवाह करें। शुभ अंक नौ रहेगा, शुभ रंग रहेगा नारंगी। नवी राशि धनु यानी कि सेजिटेरियस की बात करेंगे। क्रोध पर काबू रखें, दाम्पत्य सुख में कमी आएगी, व्यर्थ जो समय नष्ट ना करें, खर्चों में वृद्धि की संभावना है, आर्थिक परेशानी दूर होगी, दोस्तों के सहयोग से सफलता मिलेगी। उपाय ये करें कि किसी गरीब बच्चे को टॉफी दान करें। शुभ अंक तीन रहेगा, शुभ रंग रहेगा पीला। दसवीं राशि मकर यानी कि कैप्रिकॉर्न की बात करेंगे। संपत्ति से संबंधित काम सफल रहेंगे, आय के नए रास्ते खुलेंगे, परिवार में सुख समृद्धि रहेगी, विरोधी परास्त होंगे, दफ्तर के कामकाज में प्रशंसा मिलेगी। उपाय ये करें कि तेल में सिंदूर मिलाकर पूजा घर में दीपक करें। शुभ अंक आठ रहेगा, शुभ रंग रहेगा काला। ग्यारहवीं राशि कुंभ यानी कि एक्वेरियस की बात करेंगे। भाषा पर काबू रखें, कार्यक्षेत्र में दोस्तों से सहयोग मिलेगा जिससे सफलता प्राप्त होगी, रुके हुए कामकाज पूरे होंगे, पारिवारिक माहौल खुशनुमा बना रहेगा, कारोबारी यात्रा के योग भी हैं। उपाय ये करें कि घर की दक्षिण दिशा में अगरबत्ती जलाएं। शुभ अंक आठ रहेगा, शुभ रंग रहेगा काला। बारहवीं राशि मीन यानी पाइसेस की बात करेंगे। कारोबार में अचानक धन लाभ की संभावना है, दफ्तर में लंबित कामकाज पूरे होंगे, व्यवहार से सहकर्मी खुश होंगे, खर्चों में बढ़ोतरी की संभावना है, सामाजिक कार्यक्रम में भाग भी लेंगे। उपाय ये करें कि ओम हम नमः इस मंत्र का जाप करें। शुभ अंक पाँच रहेगा, शुभ रंग रहेगा पीला। तो दोस्तों अब समय है आज के इस विषय को जानने का कि क्या करें और क्या ना करें। सबसे पहले बात करेंगे सब सभी राशि वाले सफलता पाने के लिए क्या करें। तो देखिए, शिवलिंग पर लाल फूल चढ़ाएं, किसी गरीब को गुड़ का दान करें, लाल आभा लिए हुए गाय को गुड़ खिलाएं, तांबा शहद मिष्ठान खरीदना शुभ रहेगा, नारंगी रंग के कपड़े पहनना शुभ रहेगा, चीड़ का पेड़ लगाना शुभ रहेगा, आग्नेय दिशा की यात्रा शुभ रहेगी। अब बात कर लेते हैं असफलता से बचने के लिए क्या ना करें। तो देखिए, अत्यधिक आराम ना करें, बुजुर्गों की अनदेखी ना करें, हरे रंग के कपड़े ना पहनें, नशीले पदार्थों और तामसिक भोजन का सेवन ना करें, बैंगन का दान और उपयोग ना करें, उत्तर दिशा की यात्रा ना करें। तो दोस्तों अब समय है आज के स्पेशल उपाय का, वो स्पेशल उपाय जो कर्जों से छुटकारा दिलवाएगा। देखिए, खास दिन है, ये दिन है भौम प्रदोष का। पौष महीने के मंगलवार के दिन त्रयोदशी तिथि पड़ने के कारण इस दिन भौम प्रदोष पर्व मनाया जाएगा। देवाधिदेव महादेव का अति विशिष्ट दिन है और भौम भगवान शंकर के पुत्र को भी कहा गया है।
ये बड़ा खास दिन होता है कर्जों से मुक्ति पाने के लिए। तो क्या करें आप, कर्जों से छुटकारा पाने के लिए शिवलिंग का पूजन करें और लाल कपड़े में बंधे हुए मसूर शिवलिंग पर चढ़ाकर किसी भिखारी को दान दे दीजिए और इस पूरे प्रयोग में एक विशेष मंत्र का जाप कीजिए। ओम मंगलाधीशाय नमः, ओम मंगलाधीशाय नमः। आश्वस्त करता हूं आपको, कर्जों से निश्चित छुटकारा मिलेगा। तो दोस्तों आज के लिए बस इतना ही, कल आपसे फिर मुलाकात होगी। इजाजत दीजिए, नमस्कार, नमः शिवाय।